यहाँ पर हमने पूंजीगत और आगमगत की सभी अवधारणाओं को समझा। हमने पूंजीगत और आगमगत की इन अवधारणाओं को कभी लागत से, कभी लाभ से, कभी हानि से और कभी आय या व्यय से कंपेयर करके जाना कि पूंजीगत आय क्या है, पूंजीगत व्यय क्या है, पूंजीगत प्राप्ति क्या है, पूंजीगत भुगतान क्या है, पूंजीगत हानि क्या है, आगमगत हानि क्या है, पूंजीगत लाभ क्या है, आगमगत लाभ क्या है। इन सभी अवधारणाओं को समझ लेने के बाद हम उस सिद्धांत पर पहुंच जाते हैं जिसको ध्यान में रखते हुए या जिसको आधार मानकर हम किसी भी पॉइंट के लिए ये बता सकते हैं कि वो जो पॉइंट दिया गया है वो पूंजीगत है या आगमगत है और क्यों है, ये भी हम बहुत अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो आइए इससे संबंधित कुछ क्रियात्मक प्रश्नों को हल करते हैं।
कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित व्यय पूंजीगत व्यय अथवा आगमगत व्यय खरीदे गए माल पर दिया गया भाड़ा, नई मशीनों की स्थापना पर दी गई मजदूरी, उत्पादित वस्तुओं के उत्पादन पर दिया गया कर। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि सबसे पहले विक्रय के उद्देश्य से जो माल खरीदे जाते हैं और उस माल पर जो गाड़ी भाड़ा दिया जाता है वो आगमगत व्यय होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ये व्यापारिक स्वभाव के होते हैं और व्यापार के निरंतर संचालन के लिए एक प्रकार से इन्हें हमेशा बार-बार करते रहना पड़ता है। दूसरा हम यहाँ पर देख रहे हैं कि मशीनों के स्थापना पर जो व्यय किए जाते हैं वो पूंजीगत व्यय होते हैं, क्योंकि हमने देखा कि स्थायी संपत्तियों को खरीदने, लाने, ले जाने से लेकर स्थापित करने तक के जितने भी व्यय होते हैं वो सब उसकी कॉस्ट यानी कि लागत में जुड़ जाते हैं। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि मशीन के स्थापना पर किया गया व्यय पूंजीगत व्यय कहलाएगा। तीसरा पॉइंट हम यहाँ पर देख रहे हैं कि उत्पादित वस्तु के उत्पादन पर दिया गया कर, इसे हम कह सकते हैं कि एक प्रकार का आगमगत व्यय है, क्योंकि ये व्यापार के सामान्य संचालन से संबंधित है। व्यापार में जो हमेशा छोटे-मोटे व्यय होते रहते हैं उसके अंतर्गत इन व्ययों को किया गया है, इसलिए इस तरह के जो व्यय हैं वो आगमगत व्यय कहलाएंगे। कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित व्यय पूंजीगत व्यय है अथवा आगमगत व्यय है। पहला, ऋण पत्रों के निर्गमन पर किया गया वैधानिक व्यय। दूसरा, सरकार को दिया गया सिंचाई शुल्क। तीसरा, सिनेमा घरों में बैठकों की संख्या बढ़ाने व साज सज्जा पर किया गया व्यय।
इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि पहला पॉइंट जिसमें ऋण पत्रों के निर्गमन पर वैधानिक व्यय किया गया है, इस व्यय को हम पूरी तरीके से पूंजीगत व्यय मानेंगे। ऐसा इसलिए करेंगे क्योंकि ये जो व्यय है ये पूंजी एकत्र करने के लिए किया गया है और पूंजी एकत्र करने या पूंजी से संबंधित जो भी व्यय होते हैं वो सभी पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत आते हैं, यानी कि ऋण पत्रों के निर्गमन पर किया गया व्यय पूंजीगत व्यय कहलाएगा। दूसरा, सरकार को दिया गया सिंचाई शुल्क। अब क्योंकि हम सरकार को सिंचाई शुल्क दे रहे हैं, ये एक आवर्तक स्वभाव का व्यय है। ऐसा तो नहीं होता है कि हम एक बार सिंचाई शुल्क दिए फिर कई वर्षों तक उससे हमको लाभ प्राप्त रह, होता रहेगा। किसी भी व्यापार के सामान्य संचालन में बार-बार किया जाने वाला एक व्यय है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि आवर्तक प्रवृत्ति का ये व्यय है और इसलिए हम इस सिंचाई शुल्क के व्यय को आगमगत व्यय मानेंगे। तीसरा, सिनेमा हॉल पर किया गया व्यय हम यहाँ पर पूंजीगत व्यय मानेंगे। सिनेमा घर क्योंकि एक प्रकार का भवन है, हम ये मान सकते हैं कि एक पूंजीगत संपत्ति है। अब अगर हम इसके साज सज्जा पर व्यय करते हैं, इसकी बैठक व्यवस्था बढ़ाने पर व्यय करते हैं, तो उससे हमको जो लाभ प्राप्त होगा वो काफी लंबे समय तक यानी कि दीर्घ काल तक प्राप्त होता रहेगा। तो इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि सिनेमा हॉल पर किया गया इस प्रकार का व्यय पूंजीगत व्यय माना जाएगा। प्रश्न क्रमांक तीन, कारण सहित बताइए निम्नलिखित मदें पूंजीगत है या आगमगत। पहला, पूर्वदत्त बीमा प्रीपेड इंश्योरेंस। दूसरा, अदत्त मजदूरी आउटस्टैंडिंग वेजेस। तीसरा, संपत्ति को उखाड़ने व फिर लगाने के व्यय। चौथा, विकास व्यय। पांचवा, अप्राप्य आय। छठवां, पुरानी मशीन के स्थान पर नई मशीन की पुनर्स्थापना। सातवां, उत्पादित वस्तु पर दिया गया उत्पादन कर। आठवां, व्यवसाय में चोरी गया माल। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि सबसे पहले दिया गया है पूर्वदत्त बीमा। अब क्योंकि पूर्वदत्त बीमा इसका अर्थ है कि किसी वर्ष में यानी कि किसी चालू वर्ष का वो व्यय नहीं है, उसके पहले ही वो व्यय कर दिया गया है, पूर्वदत्त वो व्यय कर दिया गया है, यानी कि पूर्वदत्त बीमा चालू वर्ष का व्यय ना होने से चालू वर्ष के लिए पूंजीगत व्यय होगा, पहले से ही हमने उसके लिए एक्सपेंस कर दिया है, इसलिए हम इसको चिट्ठे के संपत्ति पक्ष में प्रदर्शित करते हैं। आगे जब हम बैलेंस शीट बनाएँगे तो वहाँ पर हम और अच्छे से क्लियर करेंगे किस कि किस प्रकार पूर्वदत्त बीमे की एंट्री की जाती है और कहाँ पर की जाती है। लेकिन यही पूर्वदत्त बीमा अगर हम अगले वर्ष की बात करें, आगामी वर्ष की बात करें, तो ये आगमगत व्यय हो जाएगा, क्योंकि फिर ये आवर्तक प्रवृत्ति का मान लिया जाएगा कि इस तरह का बीमा दिया जाना एक सामान्य व्यापार संचालन के लिए उपयुक्त होता है तो उस समय इसको आगमगत व्यय मान लिया जाएगा, लेकिन चालू वर्ष के लिए पूंजीगत व्यय कहलाएगा। दूसरा हमको यहाँ पे देखना है आउटस्टैंडिंग वेजेस, अदत्त मजदूरी। तो क्योंकि अदत्त मजदूरी इस वर्ष का व्यय है, इसलिए हम इसको आगमगत व्यय मानेंगे, लेकिन इसका इसकी जो राशि है उसका भुगतान तो अभी तक नहीं किया गया है, अदत्त है, यानी कि अभी तक आउटस्टैंडिंग है, तो ये मान लेंगे कि ये राशि चालू वर्ष का दायित्व है। और हम अगर चिट्ठे में इसको लिखने की बात हुई तो उसको हम चिट्ठे के दायित्व पक्ष में, क्योंकि लायबिलिटी है, अदत्त है, अभी तक हमने उसका पेमेंट नहीं किया है, तो इसको दायित्व पक्ष में दर्शाएँगे। तीसरा यहाँ पर हम देख रहे हैं कि संपत्ति को उखाड़ना और फिर लगाना, तो इस तरह के जो व्यय होते हैं, एक तो बात कर रहे हैं यहाँ पर हम संपत्ति की। संपत्ति के बारे में हमने देखा कि उसको खरीद कर लाने, ले जाने, स्टेब्लिश करने, स्थापित करने, जो भी व्यय आते हैं वो संपत्ति की लागत में जुड़ जाते हैं। तो इसके आधार पर हम ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो व्यय दिए गए हैं संपत्ति को उखाड़ने या लगाने से रिलेटेड, वो पूंजीगत व्यय है। हमने देखा था वीडियो में भी कि संपत्ति से रिलेटेड जो व्यय होते हैं, अगर वो संपत्ति की कार्य क्षमता को बनाए रखने के लिए होते हैं तो फिर वो सभी के सभी संपत्ति में जुड़ जाते हैं, यानी कि कहीं ना कहीं वो पूंजीगत व्यय की तरह होते हैं या पूंजीगत व्यय मान लिए जाते हैं। चौथा पॉइंट हम यहाँ पर देख रहे हैं विकास व्यय, यानी कि डेवलपमेंट एक्सपेंसेस जो होते हैं, क्योंकि वो बहुत बड़ी मात्रा में होते हैं और उनसे एक एक्सपेक्टेशन भी रहती है कि हमने इन पे व्यय किया है तो इससे काफी लंबे समय तक हमको लाभ प्राप्त होता रहेगा। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि विकास व्यय जो है वो पूंजीगत व्यय है। अब चाहे इसमें मजदूरी हो या किसी भी प्रकार के छोटे मोटे व्यय हो, लेकिन ओवरऑल अगर वो विकास पर किए गए हैं तो हम उनको पूंजीगत व्यय मानेंगे। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि कंपनी उत्पादन प्रारंभ करने से पहले भी इस प्रकार के व्यय करती है, तो इस तरह के जो व्यय होते हैं वो पूंजीगत व्ययों में जुड़ जाते हैं। पांचवा पॉइंट यहाँ पर हम देख रहे हैं अप्राप्य आय, एक्रूड इनकम, यानी कि जो काम कर दिया गया है उसके लिए अभी तक किसी प्रकार की आय प्राप्त नहीं हुई है। अब क्योंकि वो अप्राप्य है यानी कि हमको प्राप्त होगी, तो यहाँ हालाँकि हम इसको आगमगत व्यय मान लेंगे, और ऐसा इसलिए क्योंकि ये उस वर्ष की आय है जिसके लिए हम जहाँ पर हम लेखांकन कर रहे हैं उस वर्ष की आय है, लेकिन प्राप्त नहीं हुई है, और इसको अब हम लाभ हानि खाते में भी प्राप्ति की ओर दर्शा देंगे, लेकिन अब क्योंकि ये आगामी वर्ष की प्राप्ति है, अब आने वाले समय में ये हमको प्राप्त होगी, तो इसको हम चिट्ठे की संपत्ति पक्ष में भी लिख सकते हैं। ओवरऑल हमको ये देखना है कि इस पे हमको प्राप्ति होनी है या इस पे हमको भुगतान होना है।
छठवां पॉइंट हम देख रहे हैं, पुरानी मशीन के स्थान पर नई मशीन की पुनर्स्थापना। तो ऐसी कंडीशन में पुरानी मशीन को हटाकर वहाँ पर नई मशीन स्थापित की गई। जैसे ही बात मशीनों की आती है, मशीन, भवन, दुकान, फर्नीचर, मोटर, तो ऑटोमेटिक हम समझ जाते हैं कि कहीं ना कहीं ये पूंजी से रिलेटेड है, क्योंकि सारे स्थायी संपत्तियाँ इन पर किए जाने वाले जो व्यय होते हैं मैक्सिमम वो पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत ही आते हैं। तो ओवरऑल हम ये कह सकते हैं कि पुरानी मशीन के स्थान पर नई मशीन की स्थापना पर किए गए व्यय पूंजीगत व्यय होते हैं। नेक्स्ट सेवन पॉइंट हम देख रहे हैं, उत्पादित वस्तु पर दिया गया उत्पादन कर, excise duty paid on goods manufactured. यहाँ पर हम देख रहे हैं कि जो वस्तुएँ उत्पादित की गई है उस पर ये एक उत्पादन व्यय किया गया है। एक्चुअली ये जो उत्पादन कर है हम इसको लाभगत व्यय भी कह सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये वस्तु के उत्पादन का की जो लागत होती है उसका एक भाग होता है, एक हिस्सा होता है। और एक तरीके से देखा जाए तो ये व्यवसाय का सामान्य व्यय होता है। किसी भी व्यवसाय में जनरली इस तरह के छोटे मोटे व्यय होते ही हैं। एट्थ पॉइंट, व्यवसाय में चोरी गया माल, theft of goods from business. यहाँ हम देखते हैं कि ये जो व्यय होते हैं चोरी से संबंधित, आग से हानि से संबंधित, इनमें ये देखा जाता है कि इसकी मात्रा क्या है। थोड़े मोड़े जो व्यय होते हैं, छोटे मोटे व्यय जो होते हैं, उनको हम आगमगत हानि मान लेते हैं, क्योंकि सामान्य चोरी का होना जो है व्यवसाय में एक, एक स्वीकृत व्यय हो जाती है कई बार। लेकिन अगर यही चोरी बहुत बड़ी मात्रा में है, व्यवसाय की जो आर्थिक स्थिति है उसके आधार पर ये निश्चित किया जाएगा, उसकी जो टोटल कैपिटल है उसके आधार पर निश्चित किया जाएगा कि कितनी राशि की चोरी को सामान्य चोरी मान ली जाए और कितनी राशि में अगर चोरी होती है तो उसको हम बड़ी चोरी या डाकाजनी या हम उसको पूंजीगत हानि कहेंगे। तो इसे स्थगित आगमगत मानकर हम आगामी कुछ वर्षों के लिए इसका जो लेखा है वो लाभ हानि खाते में हम अपलिखित कर देते हैं। प्रश्न क्रमांक चार, निम्नलिखित व्यवहार एक मोटर लॉरी के संबंध में है जिसे एक लिमिटेड कंपनी ने अपने व्यापार के लिए खरीदा है। पहला, एक पुरानी मोटर लॉरी 2750 रुपए नीलामी में खरीदी, उस पर 250 रुपए वैधानिक व्यय हुए। दूसरा, इसकी पूरी मरम्मत में 1560 रुपए खर्च हुए। तीसरा, अन्य उपसाधन 350 रुपए में खरीदे गए। चौथा, एक दुर्घटना में लॉरी पूर्णतया नष्ट हो गई और 1200 रुपए लगाकर उसकी मरम्मत हुई। पांचवा, एक हजार रुपए एक व्यक्ति को जो लॉरी दुर्घटना में घायल हो गया क्षतिपूर्ति के देने पड़े। छठवां, ड्राइवर के वेतन, पेट्रोल आदि में एक हजार चार सौ सत्तर रुपए खर्च हुए।
सातवां, लॉरी तीन हज़ार एक सौ बीस रुपए में बेची गई। इन व्यवहारों का लेखा करने के लिए कंपनी की बहियों में पंजी या जनरल प्रविष्टि कीजिए तथा मोटर लॉरी खाता बनाइए। सबसे पहले जबकि पुरानी लॉरी खरीदी गई तो उस कंडीशन में हम जनरल एंट्री करेंगे motor lorry account debit to cash account और कितने में खरीदी गई? 2750 में। तो यहाँ पर हम अमाउंट लिखेंगे 2750। इसके लिए कुछ लीगल एक्सपेंसेस किए गए। तो हमने देखा कि जब हम कोई एसेट्स, कोई मोटर व्हीकल कुछ भी या मशीनरी परचेस करते हैं तो उसको परचेस करने के साथ साथ उसको लाने, ले जाने, उसको स्टैब्लिश करने से रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं वो उसकी कॉस्ट में जुड़ जाते हैं। इसलिए यहाँ पर जो लीगल एक्सपेंस किए गए हैं इसको खरीदने के लिए वो भी मोटर लॉरी की कॉस्ट में ही जुड़ेंगे। और यहाँ हमारी जनरल एंट्री होगी motor lorry account debit to cash account being legal expenses paid 250 rupees. Third point हम यहाँ पर देख रहे हैं कि ओवरहॉलिंग की जो कॉस्ट, ओवरहॉलिंग जो की गई है क्योंकि ओल्ड मोटर लॉरी थी उसके लिए जो खर्च किए गए हैं वो है 1560। तो यहाँ हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी motor lorry account debit to cash account being cost of overhauling loading the loading the old motor lorry और 1560 से हम इसकी एंट्री करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट हम यहाँ पर देख रहे हैं कि उसके लिए हमने कुछ एसेसरीज परचेस की है ओल्ड मोटर लॉरी के लिए, ये भी उसकी कॉस्ट में जुड़ जाएगी। तो यहाँ जनरल एंट्री हो जाएगी motor lorry expenses account debit to cash account और 350 रुपीज से इसकी एंट्री हम करेंगे। फिफ्थ यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसके रिपेयर पर एक्सपेंसेस किए गए हैं तो उसके लिए हम एंट्री करेंगे motor lorry expenses account debit to cash account being the cost of repair 100 1200। और जब हम कंपनसेशन पे करेंगे मोटर लॉरी के एक्सीडेंट पे तो वहाँ पर क्योंकि मोटर लॉरी से ही रिलेटेड एक्सपेंस है, उसकी कॉस्ट में ही, उसके एक्सपेंसेस अकाउंट में ही ये जाना है, तो यहाँ हम एंट्री करेंगे six motor lorry expenses account debit to cash account और क्योंकि 1000 वहाँ पर हमने पे किया है तो 1000 से हम इसकी एंट्री यहाँ पे करेंगे। और नरेशन यहाँ हम लिखेंगे being the amount of compensation paid due to accident by motor lorry. इसके बाद जब हम सैलरी देंगे ड्राइवर्स की, पेट्रोल का जब हम खर्च इस पर देंगे तो, तो क्योंकि वो भी मोटर लॉरी से संबंधित है तो ये भी मोटर लॉरी एक्सपेंसेस में ही ऐड होगा। तो प्रॉपर यहाँ पर हमारी जनरल एंट्री हो जाएगी motor lorry expenses account debit to cash account being the expenses of driver salary and petrol 1470 rupees से हम इसकी एंट्री करेंगे।
एट्थ पॉइंट हम देख रहे हैं कि जब ये जो पुरानी मोटर लॉरी है उसको हम सेल कर दे रहे हैं। आ, हमने परचेस जिस अमाउंट में की थी उससे हम अलग रेट में इसको सेल कर रहे हैं। यहाँ पर दिया गया है कि इसमें हमको three thousand one hundred twenty rupees हमको प्राप्त हो रहे हैं और लॉस यहाँ पर हमको हो रहा है वन थाउज़ेंड फोर हंड्रेड फोर्टी। तो यहाँ पर हम इस कंडीशन में यहाँ जनरल एंट्री करेंगे cash account debit loss on sale of motor lorry account debit क्योंकि ये लॉस है इसलिए डेबिट में आएगा और टू मोटर लॉरी अकाउंट। तो कितने में हम सेल कर रहे हैं, कितनी अमाउंट हमको रिसीव हो रही है? 3120 और लॉस कितना हो रहा है? 1440 और टोटल जो अमाउंट थी मोटर लॉरी की वो हम मोटर लॉरी के अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखेंगे 4560। नरेशन यहाँ पर हम लिखेंगे being lorry sold off and loss transfer. Total amount जो है इसकी जनरल की वो हो जाएगी 13,140। और इस कंडीशन में जब हमको मोटर लॉरी अकाउंट बनाना होगा तो सबसे पहले हम जनरल एंट्री देखेंगे कि कहाँ कहाँ पर मोटर लॉरी अकाउंट इफ़ेक्ट हो रहा है और उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ मोटर लॉरी अकाउंट का लेजर बनाएँगे। तो सबसे पहले हम देख रहे हैं कि मोटर लॉरी अकाउंट फ़र्स्ट जो हमारी जनरल एंट्री है उसमें motor lorry account debit to cash account हमने एंट्री की है, यानी कि इसके अकॉर्डिंग जब हम लेजर पोस्टिंग करेंगे तो मोटर लॉरी अकाउंट के डेबिट साइड में हम लिखेंगे टू कैश अकाउंट और जो अमाउंट है 2750 की, वो हम मोटर लॉरी अकाउंट के डेबिट साइड में लिखेंगे। उसके बाद हम सेकेंड एंट्री में भी देख रहे हैं कि मोटर लॉरी अकाउंट डेबिट हो रहा है और कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है। तो फिर हम मोटर लॉरी के अकाउंट के डेबिट साइड में फिर से हम लिखेंगे टू कैश अकाउंट और जो 250 के अमाउंट है उसको हम लिखेंगे। थर्ड पॉइंट में हम फिर से देख रहे हैं कि मोटर लॉरी अकाउंट डेबिट हो रहा है और कैश अकाउंट क्रेडिट हो रहा है, तो फिर से हम मोटर लॉरी अकाउंट के डेबिट साइड में टू कैश अकाउंट लिखेंगे और यहाँ पर हम 1560 के अमाउंट को लिखेंगे। या फिर दूसरी कंडीशन में हम एक काम ये भी कर सकते हैं कि मोटर लॉरी को परचेस करने और उसको लाने से संबंधित या फिर लीगल एक्सपेंसेस जो है उसको हम कॉस्ट में ऐड कर दें और टोटल 3000 के अमाउंट को हम डेबिट साइड में लिख दें। नेक्स्ट एंट्री में हम देख रहे हैं फोर्थ, फिफ्थ और सिक्स, सेवन जो एंट्री है वो मोटर लॉरी एक्सपेंसेस से रिलेटेड एंट्री है। एट एंट्री जो हमको दिख रही है वहाँ पर मोटर लॉरी अकाउंट क्रेडिट हो रहा है और उसके अपोजिट में दो अकाउंट डेबिट हो रहा है। तो यहाँ जब हम मोटर लॉरी अकाउंट का लेजर बनाएँगे तो मोटर लॉरी के अकाउंट के क्रेडिट साइड में लिखेंगे सबसे पहले by cash 3120 and loss on sale of motor lorry 1440 और टोटल जो है डेबिट और क्रेडिट उसको हम कंपेयर करेंगे। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि इसका डेबिट जो टोटल है वो भी 4560 है और क्रेडिट जो टोटल है वो भी 4560 है। तो इस तरह से हमने मोटर लॉरी अकाउंट को क्लोज किया। कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित मदें पूंजीगत है या आगमगत। पहला, विनियोग को बेचने से प्राप्त लाभ, profit on sale of investment. दूसरा, कर्मचारियों को फैक्ट्री तक लाने व ले जाने हेतु रखी गई बस पर किया गया व्यय, expenses on bus kept for transport of employees and from the factory. तीसरा, सरकार से प्राप्त आर्थिक सहायता, सब्सिडीज रिसीव्ड फ्रॉम गवर्नमेंट। चौथा, पूंजी के पट्टे पर दिया गया नजराना, नजराना paid online taken on lease. पांचवा, नए उत्पाद को बाजार में प्रचलित करने का विशेष विज्ञापन व्यय, expenses of special advertisement done in introduce new product in the market. छठवां, दुकान के नाम का बोर्ड बनवाने का व्यय, expenses of name board of the shop. Seventh, सातवां, कार्यालय के लिए टाइपराइटर खरीदने हेतु किया गया व्यय, cost of typewriter purchase for the office. आठवां, नगर निगम के ऋण पत्रों पर किया गया विनियोजन, investment made in the loan certificates issued by municipal corporation. नौवां, नगर निगम को दिया गया संपत्ति कर। Nine, property tax paid to municipal corporation. दसवां, पुरानी मशीन के अवशेष भागों को बेचने से प्राप्त राशि, cash received on sale of scrap part of an old machinery. इसमें हम देख रहे हैं कि फर्स्ट पॉइंट जो दिया गया है जिसमें विनियोग को बेचने से प्राप्त लाभ हो रहा है। अब क्योंकि बात यहाँ पर विनियोग की आ रही है, इन्वेस्टमेंट की आ रही है और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड जितने भी एक्सपेंसेस होते हैं अब वो कैपिटल एक्सपेंसेस यानी पूंजीगत व्यय होते हैं और उससे रिलेटेड जितने भी लाभ होते हैं वो पूंजीगत लाभ होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि विनियोग एक प्रकार से व्यापार की संपत्ति होती है। दूसरा, कर्मचारियों को फैक्ट्री तक लाने व ले जाने हेतु रखी गई बस पर किया जाने वाला व्यय। अब क्योंकि वो बस है और डेली हम उस पर व्यय करते हैं आने जाने पर, तो इस तरह के जो व्यय किए जाते हैं तो डेली इस पर इस तरह के व्यय किए जाते हैं और क्योंकि एक प्रकार से हम कहें तो आवर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, इसलिए इस तरह के जो व्यय होते हैं इन्हें हम सामान्य व्यय मानते हैं और इन्हें हम आगमगत व्ययों की श्रेणी में लाते हैं।
थर्ड पॉइंट यहाँ पर दिया गया है, जिसके अंतर्गत हम देख रहे हैं कि सरकार से प्राप्त आर्थिक सहायता। तो यहाँ पर क्योंकि सरकार से जो आर्थिक सहायता प्राप्त होती है, उससे कहीं ना कहीं व्यापार में वृद्धि होती है या कहें तो व्यवसाय की पूंजी में वृद्धि होती है। और यही कारण है कि इस तरह से जो आर्थिक सहायता सरकार से प्राप्त होती है, उन्हें हम पूंजीगत प्राप्तियों के अंतर्गत रखते हैं। फोर्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि भूमि के पट्टे पर दिया गया नजराना। तो क्योंकि हम भूमि से रिलेटेड एक्सपेंसेस की बात कर रहे हैं और भूमि एक प्रकार की संपत्ति है या हम कहें तो स्थायी संपत्ति है तो स्थायी संपत्तियों पर जो व्यय किए जाते हैं वो पूंजीगत व्यय होते हैं क्योंकि एक प्रकार से देखा जाए तो ये वो व्यय है जिससे कि भूमि पर एक स्थायी अधिकार प्राप्त होता है। फिफ्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं यहाँ पर कि नए उत्पाद को बाज़ार में प्रचलित करने के लिए किए गए विशेष विज्ञापन। अब ये विशेष विज्ञापन है, यानी कि ऐसे विज्ञापन है जिसपे हम एक बार अगर व्यय कर देते हैं तो इनका लाभ हमको काफ़ी लंबे समय तक प्राप्त होता रहेगा। आ, लेकिन वास्तव में ये विक्रय संबंधी आगमगत व्यय होते हैं और इन्हें हम क्योंकि एक बार ऐसे व्यय जिनको हम एक बार कर देते हैं तो काफ़ी लंबे समय तक उनसे लाभ प्राप्त होता रहे, उन्हें हम स्थगित आगमगत व्यय कहते हैं। और साल दर साल इन व्ययों को की जो राशि होती है उसको हम धीरे धीरे लाभ हानि खाते में अपलिखित करते जाते हैं और एक निश्चित अवधि के बाद फिर उनकी जो राशि होती है वो समाप्त हो जाती है, राइट ऑफ़ हो जाती है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर हम देख रहे हैं कि दुकान का बोर्ड बनवाने पर जो व्यय किया गया है तो इस तरह का जो व्यय होता है वो आगमगत व्यय होता है, क्योंकि एक सामान्य व्यापारिक क्रिया है। दुकान में हम छोटी मोटी साज सज्जा के लिए या छोटे मोटे एडवर्टाइजमेंट के लिए इस तरह के व्यय करते रहते हैं। तो हम ये मान सकते हैं कि दुकान के बोर्ड बनवाने पर किया गया व्यय एक आगमगत व्यय है, क्योंकि यह व्यवसाय की एक सामान्य विक्रय संबंधी व्यय है। नेक्स्ट पॉइंट हम देख रहे हैं कि टाइपराइटर मशीन को खरीदा गया है और उस पर व्यय किया गया है। तो किसी भी कार्यालय के लिए टाइपराइटर एक एसेट्स होती है, हम कह सकते हैं कि एक पूंजी होती है। और क्योंकि हमने पूंजीगत एक संपत्ति पर, एक स्थायी संपत्ति पर हमने व्यय किया है, इसलिए ये जो व्यय है ये पूंजीगत व्यय कहलाएगा। और क्योंकि ये भी मान सकते हैं कि इससे संपत्ति का निर्माण होता है। एट्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि नगर निगम के ऋण पत्र खरीद कर विनियोजित की गई राशि, भाई विनियोग किया जा रहा है, ऋण पत्र खरीदे जा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं इससे पूंजी में तो वृद्धि हो रही है, लाभ प्राप्त हो रहा है। तो इस तरह के जो व्यय होते हैं वो पूंजीगत व्यय होते हैं, क्योंकि इनसे भी हम मान सकते हैं कि पूंजी का निर्माण हो रहा है या फिर हम कह सकते हैं कि संपत्तियों का निर्माण हो रहा है।
नाइन्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि नगर निगम को संपत्ति के रूप में दी गई राशि व्यवसाय का सामान्य व्यय होती है और इसलिए ये जो व्यय होता है ये आगमगत व्यय कहलाता है, क्योंकि इस तरह के जो कर होते हैं, छोटे-मोटे जो टैक्स होते हैं, इस तरह वो बार-बार दिए जाते हैं, आवर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, इसलिए हम इनको आगमगत मान सकते हैं। और दसवां पॉइंट हम देख रहे हैं कि पुरानी मशीन के अवशेष भागों को बेचने से प्राप्त राशि। तो इस तरह की जो राशि है वो पूंजीगत प्राप्ति है, क्योंकि एक प्रकार से स्थायी संपत्ति के विक्रय से प्राप्त हो रही है। मशीन जो है वो स्थायी संपत्ति है, हम खरीदते हैं तो भी उसको स्थायी संपत्ति मान के पूंजीगत व्ययों में हम उसका उसकी एंट्री करते हैं, और जब हम उसके अवशेष या कल पुर्जे बेचते हैं तो भी हम यही मान लेते हैं, क्योंकि वो स्थायी संपत्ति से रिलेटेड, स्थायी संपत्ति के विक्रय से रिलेटेड है, यानी कि कहीं ना कहीं ये पूंजीगत प्राप्ति है। प्रश्न क्रमांक छह, कारण सहित बताइए कि निम्नलिखित मदे पूंजीगत है या आगमगत। पहला, भूकंप से मकान की दीवार में दरारें पड़ गई जिसके मरम्मत व्यय, जिसका मरम्मत व्यय। दूसरा, नई मोटर गाड़ी का क्षेत्रीय यातायात अधिकारी के यहाँ पंजीयन का शुल्क। तीसरा, मोटर गाड़ी का रंग खराब हो जाने से सारी गाड़ी पर फिर से नया रंग करने का व्यय। चौथा, पुराने टायर बेचने से प्राप्त राशि। पांचवा, नए टायर खरीदने पर किया गया व्यय। छठवां, मशीन पर लगाया गया हास। सातवां, अखबार के रद्दी बेचने से प्राप्त राशि। आठवां, मोटर एक्सीडेंट में दो बैल मारे गए। नौवां, काम करते समय चोट लगने के कारण कर्मचारी को दी गई क्षतिपूर्ति की राशि। दसवां, फैक्ट्री में बल्ब की जगह ट्यूबलाइट लगवाने का व्यय। इस प्रश्न में हम देख रहे हैं कि सबसे पहले भूकंप से मकान की दीवार में दरार पड़ गई और फिर इसका आ, इसके रिपेयर पर कुछ व्यय किए जा रहे हैं। तो क्योंकि जो दीवार है वो एक प्रकार की भवन की है, संपत्ति है, पूंजीगत व्यय है और इस पर जो भी व्यय किए जाएँगे वो संपत्ति से रिलेटेड होते हैं, संपत्ति की जो कार्य क्षमता है उसको बढ़ाए रखते हैं, या फिर हम कहें तो संपत्ति की कार्य क्षमता में वृद्धि करने का भी ये काम करते हैं, या फिर जो कंपनी जो संपत्ति की स्थिति है उसको बनाए रखने का, संभाल के रखने का काम करते हैं। तो ओवरऑल हम कह सकते हैं कि इस तरह के जो व्यय हैं वो पूंजीगत व्ययों के अंतर्गत आते हैं।
दूसरा, नई मोटर गाड़ी का क्षेत्रीय यातायात अधिकारी के यहाँ पंजीयन का शुल्क। तो मोटर गाड़ी का जो पंजीयन शुल्क है वो आगमगत व्यय है और ऐसा इसलिए क्योंकि हमको प्रतिवर्ष इसको देना पड़ता है व्यवसाय या सामान्य व्यवसाय के रूप में। जब भी हम इस तरह इस पंजीयन शुल्क की जो तिथि रहती है समाप्ति के बाद हमको फिर से उसको रिन्यूअल कराना पड़ता है। तो हम ये कह सकते हैं कि एक प्रकार का ये आवर्तक प्रवृत्ति का व्यय होने के कारण भी आगमगत व्यय है। तीसरे पॉइंट में हम देख रहे हैं कि पुरानी गाड़ी का रख रखाव और गाड़ी को फिर से नया रंग करवाने का जो व्यय किया गया है वो क्या है। तो यहाँ पर जब भी कोई संपत्ति होती है तो व्यवसाय का जो स्वामी होता है उसका ये कर्तव्य होता है कि संपत्तियों को सुरक्षित रखे, उनको उनकी समय समय पर मरम्मत कराए, अगर टूट फूट है किसी प्रकार की तो उसकी मरम्मत कराए। तो ऐसी कंडीशन में इस तरह के जो छोटे में छोटे मोटे व्यय होते हैं वो आवर्तक प्रवृत्ति के होते हैं, यानी कि बार बार होते रहते हैं। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो गाड़ी के रख रखाव पे या रंग रोगन पर जो व्यय किए गए हैं वो एक सामान्य व्यय है, यानी कि आगमगत व्यय है। चौथा हम देख रहे हैं यहाँ पर पुराने टायर की बिक्री से प्राप्त राशि। अब भले वो टायर जो था वो किसी संपत्ति का था, यानी मोटर का रहा होगा, हम उसको संपत्ति मान लेते हैं, लेकिन संपत्ति के का विक्रय हम यहाँ पर नहीं कर रहे हैं। पुराने टायर को बेचकर हो सकता है वहाँ पर नया टायर लगवा रहे हो। तो इस तरह का जब हम किसी संपत्ति का जीर्णोद्धार करते हैं, टूट फूट मरम्मत करते हैं, जो पुरानी चीजें जो होती हैं उनको हम स्क्रैप मानकर बेच देते हैं। तो इस तरह के जो प्राप्ति या व्यय होते हैं उनको हम आगमगत प्राप्तियों में मानते हैं, क्योंकि ये जो व्यय होते हैं वो सामान्य प्रकृति की या जो आय होती है वो सामान्य प्रकृति की आय कहलाती है। पांचवा, नया टायर खरीदने पर किया गया व्यय। अब नया टायर खरीदने का जो व्यय है ये मोटर चालन से संबंधित है, यानी बात वही हुई कि संपत्ति को ठीक ठाक बनाए रखने के लिए या उसकी कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए किया गया। इस तरह के जो व्यय होते हैं वो जो सामान्य संचालन होता है व्यापार का उसमें लगातार किए जाते हैं, यानी कि कुल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि ये आगमगत व्यय के अंतर्गत आते हैं। छठवां हम यहाँ पर देख रहे हैं कि हास की राशि व्यावसायिक संपत्ति का एक मान्य व्यावसायिक खर्च होने से आगमगत व्यय कहलाता है, क्योंकि डेप्रिसिएशन है, हम देखते हैं कि डेप्रिसिएशन जो है वो हम साल दर साल या मंथली कैलकुलेशन करते हैं ताकि उससे जो राशि जमा हो उससे हम एक वैसी ही नई संपत्ति खरीद सकें। उसके बाद हम देख रहे हैं सेवेंथ पॉइंट, जिसमें दिया गया है कि अखबार की रद्दी बेचने से प्राप्त राशि। तो क्योंकि ये छोटे मोटे जो इनकम होते हैं, हम वेस्टेज कुछ सेल करते हैं, तो इनसे जो प्राप्त होती है राशि आवर्तक प्रवृत्ति की होती है। इस तरह की राशियां होती रहती है जनरली ये व्यापार में, इसलिए हम ये मान लेंगे कि अखबार की रद्दी बेचने से जो राशि प्राप्त हो रही है वो आगमगत आय है।
एट्थ पॉइंट हम देख रहे हैं, मोटर एक्सीडेंट में दो बैल मारे गए। एक्चुअली ये जो बैल है, गाय घोड़े का हम प्रयोग करते हैं, बैलों का प्रयोग करते हैं, ये भी एक प्रकार के जीवित स्कंद के रूप में व्यापार में प्रयोग में लाई जाती हैं, जिन्हें हम बोलते हैं लाइव स्टॉक। अब क्योंकि एक तरह से ये संपत्ति है हमारे लिए, हम जिस तरह से मोटर व्हीकल का प्रयोग करते हैं उसी तरह से हम इनका प्रयोग करते हैं। तो जब हम इनको खरीदते हैं तो एक तरह से ये हमारे लिए पूंजीगत चीजें होती हैं, संपत्तियाँ होती हैं। लेकिन अगर इनसे किसी प्रकार की हानि होती है, ये मर जाते हैं या किसी तरह की हानि होती है, तो भी हम इन संपत्तियों से होने वाली हानि को पूंजीगत हानि मान लेते हैं। तो यहाँ पर हम ये मान लेंगे कि मोटर एक्सीडेंट में मारे गए जो दो बैल हैं, उनकी जो लागत है, अब तो उनसे कुछ मिलना नहीं है, तो ये पूरा का पूरा लॉस है और इसको हम पूंजीगत हानि मान लेंगे, क्योंकि बैल एक लाइव स्टॉक है, व्यवसाय की संपत्ति है, तो ये जो हानि है इसको हम स्थायी संपत्ति से संबंधित मान लेते हैं। नाइन्थ पॉइंट में हम देख रहे हैं कि काम करते समय चोट लगने के कारण कर्मचारियों को दी गई क्षतिपूर्ति। यहाँ पर क्योंकि जब कोई व्यापार काम, जब भी कोई कार्य होता है, मैन्युफैक्चरिंग का कार्य होता है या प्रोडक्शन का, तो जो मजदूर उस कार्य में लगे रहते हैं उनको कभी छोटी-मोटी जो चोटें होती हैं वो आते रहती हैं और उसके लिए कंपनसेशन जो है वो व्यापारी के द्वारा, जो ऑनर है बिजनेस का, उसके द्वारा दिया जाता रहता है। तो क्योंकि आवर्तक तरह के होते हैं ये व्यय, इसलिए हम इनको आगमगत व्यय मान लेते हैं। तो यहाँ पर कर्मचारियों को दी गई क्षतिपूर्ति आगमगत व्यय है, क्योंकि क्योंकि व्यवसाय के संचालन में ऐसे व्यय बार-बार होते रहते हैं। टेंथ पॉइंट हम यहाँ पर देख रहे हैं, फैक्ट्री में बल्ब की जगह ट्यूबलाइट लगवाने का व्यय। अब एक तो बात यह है कि अगर हम किसी संपत्ति की कार्य क्षमता को बढ़ाने के लिए कोई कार्य करते हैं तो यहाँ पर तो हम उसको पूंजीगत व्यय मान लेते हैं, लेकिन ऐसे व्यय जो बड़ी मात्रा में किए जाते हैं उनको हम स्थगित आगमगत व्यय मानते हैं, क्योंकि एक बार हम इस पर खर्च करते हैं लेकिन उससे जो प्राप्त होने वाला वाली जो आय है, जो सुविधाएँ हैं, या हम कह सकते हैं जो बेनिफिट हमको प्राप्त होता है, ये काफी लंबे समय तक हमको टुकड़ों टुकड़ों में प्राप्त होता रहता है। तो यहाँ पर हम ये मान लेंगे कि ट्यूबलाइट लगाने से फैक्ट्री में जो कार्य करने वाले लोग हैं उनकी उत्पादन क्षमता का विस्तार हो रहा है, वो पहले से और अधिक अच्छे से उत्पादन कर रहे हैं। तो यहाँ हम ट्यूबलाइट लगाने से फैक्ट्री में काम करने वाले कर्मचारियों की उत्पादन क्षमता बढ़ने के कारण इन व्ययों को स्थगित आगमगत व्यय मान लेंगे और छोटे खर्च होने पर हम इनको सामान्य आगमगत व्यय भी मान सकते हैं।